कितना अच्छा होता ना अगर मार्केट में बहुत सारी चॉइसेज ना होती हमें confusion at least ना होती कि ये वाले कुक टॉप सबसे अच्छा है या मेरे किचन में वो वाला कुक टॉप सबसे अच्छा लगेगा इतनी सारी चॉइसेज के साथ जो confusion develop होती है that is natural but उस confusion का end मैं आज और मैं आपको इंडिया में मिलने वाले best cooktops बताऊंगा जो आप 2023 में खरीद सकते हैं और वो सारे बहुत अच्छी build quality के साथ भी आएंगे और उन के अंदर जो cons हैं वो भी मैं आपको इस video के अंदर detail में बताने वाला हूं दोस्तो मेरा काम करने का तरीका बिलकुल different है किस ब्राइंड से पैसे लेके आपको कोई product recommend नहीं करता हूं क्योंकि इस channel पे मैं किसी भी type का sponsored content नहीं चलाता हूं मैं हर product को पहले खुद खरीता हूं कुछ time के लिए कुछ महीनों के लिए पहले उसे खुद use करता हूं चाहे अपने office में चाहे अपने ही घर में और उसके इस product को भी मुझे किसी brand ने नहीं भेजा है बलकि इसे मैंने खुद खरीदा है और नहीं किसी brand ने मुझे पैसे दिये है इस video को बनाने के लिए ये बात आपके लिए जाननी क्यों जरूरी है ताकि आप अपनी hard earned money जब खर्च करके ऐसा या कोई भी और अपनी पसंद का product खरीदें तो आपको कम से कम ये पता हो कि ये best है क्योंकि मैंने विनीत मलोतरा ने ये बोला है और दूसरी बात ये government of India की guidelines भी है अब आपके मन में ये सवाल होगा कि मैं कमाता कैसे हो दोस्तों बहुत simple है मैं आपको हर product का अपना affiliate link दूंगा description box में अगर आप उसे यूज क हमें मिलेगी उसे जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के हम ऐसे product खरीते हैं बहुत सारा staff रखते हैं उनसे testing करवाते हैं salaries देते हैं और नजाने क्या क्या काम करके आपको ऐसे videos दिखाते हैं आशा करता हूं कि आप मुझे support करेंगे और VM1 description के अंदर जो list मिलेगी आपको व test या check नहीं किया आप उसे भी जरूर चेक करिएगा अब मैं आपको बताता हूँ best cooktops जो आप खरीद सकते हैं इंडिया में 2023 में लेकिन उससे पहले आपको कुछ points भी बीच बीच में बताता जाओंगा ताकि आप एक cooktop लेने के साथ साथ एक सही cooktop ले और आपको कोई पर लेकिन दिखने में glass cooktop जाद अच्छे लगते हैं और आपकी kitchen के decor के साथ तो अच्छे जाएंगे ही लेकिन वो कच्चे नहीं होते हैं क्योंकि कई लोगों का ऐसा मानना है कि जो glass है वो टूट जाता है या crack हो जाता है गरम बरतन रखने पे वो बिलकुल खराब हो जाएग और दुबारा किसी काम का नहीं रहेगा नहीं ऐसा बिलकुल भी नहीं है अगर आप एक सोच समझ के सही product खरी देंगे जो अच्छे toughened glass के साथ आता है तो वो cooktop कभी खराब नहीं होगा अब मैं आपको best cooktop बता हूँ उससे पहले आपको ये भी बताता हूँ कि two, three या four burner cooktop में build quality या design में उतना जादा फरक नहीं होता लेकिन आपको उने चुनना चाहिए as per your usage अगर आप बहुत जादा cooking एक साथ करते हैं या करती हैं तो आपको एक three या four burner cooktop लेना है अगर आपकी family छोटी है और आपको जादा cooking एक साथ ही नहीं करते या करती हैं तो आपको two या three burner cooktop लेना है depending on the usage आपको किसी brand या फिर किसी एक product की looks के उपर ना जाते हुए अपनी usability को सबसे पहले चेक करना है मैं जितनी भी options आपको आगे इस वीडियो के अंदर बताऊंगा उन सभी में mostly सभी में two, three या four cooktop models available हैं और वो सारे links आपको description box में मिलेंगे आप उसे अराम से चेक कर सकते हैं लेकिन पहले अपनी usability को समझें और इस वीडियो को बहुत ध्यान सा देखें मेरी हमेशे से कोशिश रहती है कि मैं अपने उन दोस्तों का बहुत जादा खयाल रखूँ जिनका budget थोड़ा सा कम है और अगर आपका भी budget थोड़ा सा कम है to buy a cooktop in 2023 तो आपके लिए है मिल्टन का premium cooktop जिसके अंदर आपको 2, 3 या 4 burner cooktop range देखने को मिलेंगी और ये manual ignition के साथ आने वाला cooktop है जिसमें आपको glass top देखने को मिलेगा मिल्टन के इस cooktop के अंदर आपको 7 mm का toughened glass top देखने को मिलेगा और ये 100% brass burners के साथ आने वाला cooktop है जिसमें आपको pan support भी देखने को मिलेगी raw tyran की और stainless steel की drip tray भी मिलेगी लेकिन वो fixed tray है drip tray कुछ इस तरीकी की होती है और वो हर model में different design की होती है इसे मैंने यहां से निकाला है और इसका फायदा यह होता है कि खाना बनाने के बाद अगर थोड़ा सा खाना यहां पर गिर जाए तो आप drip tray को निकाल के उसे वाश करके दोबारा लगा सकते हैं लेकिन अगर वो fixed होगी तो उससे नुकसान क्या है नुकसान simple है कि आपको खाना बनाने के बाद थंडा होने की वेट करनी पड़ेगी यानि चूले के थंडा होने की और उसके बाद यहीं पे sponge लगा के gas stove को clean करना पड़ेगा now this is slightly cumbersome बट अगर आ के सुनिये मिल्टन के इस model के अंदर आपको anti skid rubber legs भी देखने को मिलेंगी और पीछे की तरफ 360 degree nozzle भी देखने को मिलेगी और सबसे बड़ी बात यह है कि मिल्टन का यह model ISI certified भी है मिल्टन आपको देगा इस पर 1-year की comprehensive warranty और अगर आप इसका 4 burner model खरीदना चाहते हैं तो वो सकते हैं मैंने सबी models के links आपको description box में भी दिये हैं और VM1 kitchen appliance list में भी दिये हैं आप उस list को भी download कर सकते हैं अपने phone में ताकि आप जल्दी से in models को सही price पे खरीद पाए अब आपको बदाता हूं इसके pros and cons मेरे असाब से मिल्टन का यह वला model बहुत जादा अच्छा है और सबसे जादा budget friendly model है इसके अंदर आपको जो features मिलते हैं particularly यह 7 mm का जो toughened glass आपको देखने को मिलता है that is very very good generally आपको 6 mm का toughened glass देखने को मिलेगा हार model में इसमें 7 दिया गया है slightly extra it is good मतब build quality के हिजाब से मुझे कोई problem नहीं लगी चूले का जो design है वो भी बहुत अच्छा है यानि चारो burners अगर आप चार बरनर ले रहे हैं तो चारो burners के बीच में जो space है वो बहुत sufficient है so that is also very very important ताकि एक दूसरे से बरतन टकराए नहीं अब यह जो चीजी है कि मेरे कुछ लगा कि इसकंदर वारंटी जो है वो सिर्फ एक साल की ही है जनरली ग्लास के ओपर भी एक्स्टर वारंटी ब्रांट्स देते हैं और आपको तू यह की कॉम्परेंसे वारंटी मिलती है मिल्टन ने सिर्फ वानियर की दी है नव कॉस्ट भी कम है अगर इस तरीके से इंडिया की 2023 की मेरी लिस्ट में नंबर फोर पे आने वाला मॉडल है ग्लेन का फोर बर्नर या फिर आप इसका थ्री बर्नर कुक टॉप भी ले सकते हैं फोर बर्नर के अंदर आपको दो लार्ज और दो स्मॉल साइज बर्नर्स देखने को मिलेंगे और इसमें भी 100 परस ब आपको देखने को मिलेगी एंड डेफिनिटली आपको 360 डिगरी नॉजल भी देखने को मिलेगी कुक टॉप के पीछे की साइट पर हो सकता है कि आपके मन में सवाल आए कि ये सारे LPG वाले कुक टॉप में बता रहा हूं या PNG वाले क्योंकि कोई भी कुक टॉप जो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बता रहा हूं वो LPG के साथ बाइ डिफॉल्ट काम करेगा और अगर आपके घर में PNG की पाइपलाइन आती है तो आपको इस कुक टॉप को इंस्टॉल कराने के लिए जो इंस्टॉलेशन टीम आती है उस है पर आप ये काम खुद ना करके किसी एक्सपर्ट से कराएंगे और सो रुपे देंगे में लग बग सो रुपे तो बैस्ट रहेगा खुद कभी भी रिस्क मत लीजेगा मुझे इस कुक टॉप के अंदर कोई भी बुराई नहीं लगी ये ग्लें की तरफ से बहुत ये भी कोई कॉन नहीं है तो मैं इस कॉन को हटा देता हूं लेकिन मुझे एक और जो चीज लगी कि ग्लास के ओपर एक्स्ट्रा वारंटी ग्लें ने नहीं दी अगर वो ग्लास के ओपर एक्स्ट्रा वारंटी देते तो शायद थोड़ा और सिक्योर हम फील करते इस कुक अगर मैं चार बर्नर की बात करूं तो उसमें जो आपस में बर्तन नहीं टकराएंगे चारों पर बरतन रखने के बाद भी ये मेरे लिए सबसे बड़िया पॉइंट था इसलिए ग्लें का ये कुक टॉप मैं रेकमेंट करता हूँ है नंबर फॉर पोजिशन और इसके लिंक्स में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और बीम वन किचन अप्लाइंस लिस में भी और आप यहीं पर वेट कर रहे हैं जाये बैस्कुक टॉप इन इंडिया 2023 की मेरी लिस्ट में नंबर थ्री पे आने वाला बहतरीन कुक टॉप है फेबर का ये वाला कुक टॉप जिसके अदर आपको फोर बर्नर या फिर थी बर्नर ऑप्शन देखने को मिलेगी इस कुक टॉप पे विच इस वेरी वेरी गुट इस एट एमम टफन ग्लास टॉप के साथ आपको ब्रास बर्नर देखने को मिलते है जारो या फिर तीनों आप जो भी मॉडल लेना चाहें और इस कुक टॉप पे आपको ब्लाक मैट कोटेड बॉड देखने को मिलेगी अच्छ फेबर की वारंटी इतनी जादा डिफरेंट है कि आपको सुन के हैरानी भी होगी और खुशी भी फेबर आपको देते हैं टू यह की कॉंपरेंसिव वारंटी इस कुक टॉप पे फाइव यह की वारंटी ओन दी ग्लास टॉप एंड दी बर्नर्स विच इस वेरी वेरी वारंटी नॉजल पे भी देते हैं यह नॉजल पे वारंटी का मुझे एक्चली रीजन समझ नहीं आया बट अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो यह कुक टॉप इस समय कॉस्ट करता है सिक्स थाउजन रुपीज का फॉर बर्नर कुक टॉप और थ्री बर्नर का यह रह प्राइस अब आपको बताता हूं इसके प्रोजन कॉंस उसके बाद आप यह खुड डिसाइड करेंगे कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके फेबर के इन कुक टॉप्स को चेक करना है या फिर कोई और मॉडल चेक करना है फेबर के यह मॉडल बहुत अच्छे है मेरे हिसाब से इन में सबसे बेस्ट पार्ट है एट एमेम का टफन ग्लास टॉप क्योंकि यह इतना सॉलिड ग्लास टॉप है कि आप को कॉलिटी बहुत अच्छी मिल रही है space between the burners is I think sufficient it is not excellent और उसी के अंदर एक कौन भी थोड़ा सा जुड़ा हुआ है अगर आप ध्यान से इसको observe करेंगे तो इसकी जो width है या नो cooktop की जो width है वो तो अच्छी है लेकिन जो depth है वो उतनी अच्छी नहीं है मतलब वो थोड़ी सी छोटी है अब इसका क्या मतलब हुआ जब आप अपनी slab पे इसे रखेंगे तो इसकी जो depth है यानि इस तरह से vertical लंबाई वो थोड़ी सी कम है तो आपकी slab पे थोड़ा सा और अंदर के तरफ ये चला जाएगा लेकिन ये थोड़ा चौड़ा जरूर ह जो बरतन आमने सामने होंगे वो शायत टकरा सकते हैं अगर वो बड़े साइज के हैं तो लेकिन अगर आपके घर में ऐसा यूसेज नहीं है या फिर आप इसका थ्री बर्नर मॉडल चेक करना चाहते हैं तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है इस इस दे कौन जो मैंने फील किया हो सकता है आपकी यूजबिलिटी के हसाब से या जिसन साइज के बरतन आप यूज करते हैं उनके हिसाब से ये कौन ना हो इसलिए आपको इसे मैंने लिंक्स इसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हैं आप उने क्लिक करके इसकी फोटोग्राफ को जज़ सकते हैं कि एक घर के हिसाब से आपके यूज के हिसाब से ये सही है ये उसके बाद इसकरीदने या ना खरीदने का डिसिजन ले सकते हैं। जढे एक चेक करिये। मेरी लिस्ट में नमबर टू पे आने वाला बेस्ट कुक टॉप है प्रेस्टीज का ये वाला मॉडल जिसे मैं खुद अपने घर में यूज कर रहा हूं पिछले एक साल से ये मेरी और मेरी फैमिली के नीट के हिजाब से बिल्कुल पर्फेक्ट है और इस कुक टॉप के अंदर आपको दो मीडियम और एक स्मॉल साइज बर्नर देखने को मिलेगा अब्यूसली विद मैनुवल इगनिशन प्रेस्टीज के इस कुक टॉप के अंदर 6 mm टफन ग्लास टॉप आपको देखने को मिलेगा और इसमें आपको ट्राइपिन ब्रास बर्नर्स देखने को मिलते हैं त्राइपिन ब्रास बर्नर्स थोड़े से बेटर क्वालिटी के हो कि अपने घर में लगती है वो है इस कुक टॉप की रिमोवेबल डिप ट्रे अब कुकिंग करते हुए मुझसे अक्सर खाना किरता है स्पेशली चाय बनाते हुए चाय और वो चाय को क्लीन करना अगर रिमोवेबल डिप ट्रे ना हो तो बहुत डिफिकल्त है मेरे काम 360-degree nozzle भी देखने को मिलेगी और overall इसकी जो बिल्ड कॉलिटी है वो काफी स्टर्डी और टफ है मेरे लिए इस कुक टॉप की स्पेस इस्ट्रिबूशन बिल्कुल परफेक्ट है और प्राइस भी मेरे हिसाब से परफेक्ट है मैंने इसके लिंक्स आपको डिस्कृप्शन बॉक्स में दिये हैं जाये इसे चेक करिये लेकिन वेट ना आपको प्रोजन कॉंस बता दू पिछले एक साल से मैं ऐसे यूज कर रहा हूं मुझे किसी टाइप की यूजबिलिटी में कोई प्राब्लम नहीं आई क्योंकि हम अपनी फैमिली के अंदर अगर कुछ गेस्ट आते हैं तो बड़े बरतन भी रखते हैं और छोटे बरतनों में खाना भी कुक होता है और सारे बर्नर्स एक साथ भी यूज होने पे मुझे किसी टाइप की स्पेस बिट्वीन बर्नर्स में कोई इशू नहीं आया अधरवाइस अधर फंक्शनलिटी ओ गुटॉप इस एक्सलेंट और बिल्ड क्वालिटी वाइस मुझे ये कुटॉप बहुत स्टुडी लगा 6 mm ग्लास टॉप होने के बावजूद भी तो आप एक नए बायर है और आप ये कुटॉप खरीदना चाते हैं तो इसमें आपको 1-year की कॉम्प्रेहंसिव वारंटी मिलेगी उसके अलावा कुछ नहीं ग्लास पे एक्स्टर वारंटी होती तो वो थोड़ा और साटिस्फाइंग और कमफर्टिंग होता बट वो नहीं है तो प्राइस 3800 है आप डिसाइड करिये आपको ये ज्यादा अच्छा लगता है या नहीं मैं इसके लिंक्स देती है आपको दिस्क्रिप्शन बॉक्स में और वी एम वन किचन अप्लाइंस लिस्ट में भी जाये इसे चेक करिये बेस्ट कुक टॉप इन इंडिया 2023 की मेरी लिस्ट में नमब आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूँगा आप चूज कर सकते हैं कि आपको कौन सा कुक टॉप जादा पसंद या फिर आपकी जरूरत में कौन सा आता है लेकिन मैं आपको बता दूँ कि फोर बर्नर कुक टॉप के अंदर आपको टू लार्ज और टू स्मॉल बर्नर देखने को मिलेंगे ओविसली विद मैनुवल इगनिशन ये कुक टॉप बहुत जादा अच्छे 6 mm टफन ग्लास टॉप के साथ आता है और इसके अंदर आपको हेवी ब्रास बर्नर देखने को मिलेंगे आप इनके यूज से देख सकते हैं कि हमने कितना हेवी इसको यूज है पहले मेने से अपने घर पर बहुत महीने यूज किया उसके बाद मैंने से अपने ऑफिस में इस समय यूज किया और यूज के बाद क्योंकि इसके ओपर अगर खाना गिरेगा तो यह थोड़ी इस तरह से स्लांट में है और यह खाना गिरके आप इसको निकाल के वाश करके वह वाला परपस सॉल्व नहीं कर सकते हैं क्योंकि अगर ब्रैंट आपको अगर ब्रैंट आपको सेवन यर्स की वारंटी और सेवन यर्स की वारंटी आपको इस पे लगावा मिलता है I think it is very very good क्योंकि अगर ब्रैंट आपको सेवन यर्स की वारंटी दे रहा है that means they are assuring you की उनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है and they are super confident और आपके अंदर भी confidence भर रहे है प्रैस वड़ा जादा है क्या? Actually not 4,300 रुपीज कोस्ट करेगा आपको अलिका का ये 4 बर्नर मॉडल which I think is a very very good price और 3 बर्नर और 2 बर्नर के ये रहे प्रैस आपके सामने ये आज के प्रैस हैं? ये चेंज हो सकते हैं इसलिए आपको इन सभी मॉडल्स के लिंक्स मेंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है जाए इने चेक सरूर करिएगा अब आपको बताता हूं इसके प्रोज और कॉन्स मेरे लग भग एक साल के यूसेज के अंदर मुझे ऐसा लगा कि इस कुक्टॉप में कोई भी परिशानी नहीं है मैंने से घर पे और ओफिस में दोनों जगा यूस किया और फाउंड इट रेली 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 वेरी गॉड कॉलिटी कॉक्टॉप इन में जो स्पेस डिस्ट्रिबूशन है कुक्टॉप में बहुत शानदार दी गई है मतलब कहीं से भी स्पेस की कमी नहीं है थोड़ी सी भी कमी किसी तरह से नहीं करी गई दी डिप ट्रे हाउएवर इस नाट आट यूनों सेक्सेस्वल ये बिल्कुल भी परपस वो सॉल्ट नहीं करती है कि मैं उसे उठा के दो के वापिस लगा लू और शायद डाट खाने से बच जाओं कि मैं उसे चाहे क्यों गरी ये नहीं हो पाया मुझसे एंड़ इस दी ओनली कॉन दा फेस्ट अधर्वाइस मुझे इस कुक्टॉप में कोई प्रॉब्लम नहीं लगी ये मेरे घर पे नहीं है और प्रेस्टीज मेरे घर पे है क्योंकि उसमें ट्रिप ट्रे है ना जोकस अपाट I think it is the best model मैंने आपको इसके लिंक्स देगी है दिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्राइस पीस का रिजनेबल है what are you waiting for याद रखिएगा दोस्तों जितने भी कुक्टॉप मैंने आपको बताए उन सभी के अंदर 4, 3 और 2 बर्नर मॉडल्स अवैलेबल हैं आपको जादा सर्च करने की जरूरत नहीं है आपको जाना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और VM1 किचन अप्लाइंस लिस्ट को डाउनल बगता हूँ या चेक करता हूं उसके बाद उन्हें रəक्यमेंट करने या ना करने का फैसला करता हो और उनमें इंकलूड करता हूँ उस लिस्ट में आपको वा लिस्स बहूत काम आईगी कैसा लगा आपको ये वीडियो पताईए ौछे काम आएगी मिज अर जाते जाते और मैं आपको मिलता हूँ अपने अगले इसी टाइप के एक कमपारिजन या एक ट्रू व्यू में बहुत ही जल्दी थांक यू वेरी वेरी मॉच